निर्यापक मुनि श्री समय सागर जी महाराज सत्संग के डोंगरगढ़ में हुए पदार्पण के बाद 23 फरवरी को भक्तों ने निर्यापक मुनि श्री सत्संग के मंगल सानिध्य में गुरु पूजन करते हुए अपने कर्मों की निर्जरा की। पूजन के दौरान भक्तों ने शुभ तत्व अर्पित करते हुए गुरुवर को नमन किया।
है मैंने अब तक यह माना था, बस पाप कर्म तज पुण्य कर्म को चाह रहा अपनाना था। शुभ अशुभ कर्म सब रिपुदल है, मैं इन्हें जलाने आया हूँ।
गुरु पूजन के मांगलिक क्रम में श्राविका रत्न श्रीमती सुशीला पाटनी जी सहित अन्य सौभाग्यशाली भक्तों ने मुनि संघ के समक्ष श्रीफल अर्पित कर आशीर्वाद प्राप्त किया।
गुरुवर तुम हो अतिशयकारी, जय गुरुदेव बोलो जय गुरुदेव।
आचार्य श्री गुरुवर सदैव आचार्य कुंद कुंद के आचरण का पालन करते हुए अपने जीवन का यापन करते थे। आचार्य श्री से जुड़ी स्मृतियों को जब उनके संघस्थ निर्यापक मुनि श्री प्रसाद सागर जी महाराज ने बताया तो पूरा प्रांगण तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा।
भिक्कम चरवसरण्ये थोबम जेवे माँ बहु जंपे दुखम सहज निद्रा मित्र भाव वैराग्यम। आचार्य कुंद कुंद की इस गाथा को आचार्य महाराज जी प्रतिदिन स्मरण करते थे। दुखम सहज निद्रा, हमेशा दुख को सहन करो और सभी जीवों में मैत्री भाव रखो, क्योंकि मैत्री भाव जगत में मेरा सब जीवों से नित्य रहे। दीन दुखी जीवों पर मेरे उर्से करुणा स्रोत बहे। ये इन दो पंक्तियों को जो मेरी भावना से पढ़ते आए हैं, पूरी तरह से किसी व्यक्ति ने चरित्र चरितार्थ किया है तो ऐसे आचार्य परमेष्ठी गुरुदेव ही हैं।
ज्येष्ठ श्रेष्ठ निर्यापक मुनि श्री समय सागर जी महाराज के सानिध्य में निर्यापक मुनि श्री समता सागर जी महाराज ने प्रवचन श्रृंखला को आगे बढ़ाया और कहा कि कल तक मंच पर सूनापन था, लेकिन मुनिवर के आने से मन को संतुष्टि मिल रही है।
आज हम सबके बीच हैं। कल तक मुझे ऐसा लग रहा था, पिछले दिनों में मंच पर मैंने मुनिवर समय योग सागर जी महाराज जी को निवेदन किया, महाराज आप तो विराजमान हो पर खाली खाली लग रहा है। तो महाराज जी कहने लगे, चिंता मत करो आ रहे हैं, चिंता मत करो आ रहे हैं, ऐसा उन्होंने संतुष्ट किया। पिछले दिनों में अपने गुरुवर की तस्वीर के चरणों में बैठा करता था, यहाँ चंदगिरी में। पिछले दिनों से अपने गुरुवर, पीछे तस्वीर है ना, अपने गुरुवर के तस्वीर के चरणों में बैठा करता था। आज मैं अपने गुरुवर के ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रथम शिष्य निर्यापक मुनिवर के चरणों में, अपने गुरुवर के शिष्य और हमारे गुरुवर के चरणों में बैठा हुआ हूं।
हमारे गुरुवर के शिष्य हैं, लेकिन अब मैं कह रहा हूँ कि मैं गुरुवर के चरणों में बैठा हूँ, मुझे संतोष है। ये कथन था निर्यापक मुनि श्री समता सागर जी महाराज का।
हमारे गुरुवर के शिष्य हैं, लेकिन आज से मैं कह रहा हूं कि मैं अपने गुरुवर के चरणों में बैठा हुआ, मुझे संतोष है। और अब हम सबको चिंता करने की जरूरत नहीं है। हम सब यही महसूस कर रहे हैं कि हमारे गुरुवर विराजमान हैं और जिस तरह की छाया गुरुवर से हम सबको मिलती रही, वही छाया हम सबको, समाज बंधुओं को, त्यागी वृत्तियों को मिलती रहेगी।
ज्येष्ठ श्रेष्ठ निर्यापक मुनि श्री समय सागर जी महाराज के आगमन से डोंगरगढ़ में उपस्थित भक्तों के मन को काफी संतोष मिला। मुनिवर की छवि में आचार्य श्री का अनुभव कर भक्तों को ये दिलासा मिली है कि अभी भी परोक्ष रूप में गुरुवर का आशीष उन्हें मिलता रहेगा। Jain Focus के लिए डोंगरगढ़ छत्तीसगढ़ से ब्यूरो रिपोर्ट।
मिल बैठा मुझे ठिकाना है।
ओम ह्रीं श्री एक सौ आठ आचार्य विद्यासागर मुनिंद्राय महामोक्ष प्राप्ताय फलम निर्पामिति।